हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. दोस्तों मैंने शिद्दत का भी ट्रेलर देखा और मुझे ना वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगा और उसके बहुत सारे रीजंस हैं। अब डिटेल में तो नहीं जाएंगे, एक घंटा लंबा वीडियो नहीं बना सकते, पर मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा कि ये क्यों अच्छा लग रहा है, क्यों इतना फ्रेश लग रहा है, एनर्जेटिक लग रहा है, और आप भी उसके ऊपर जो है मेरे ख्याल से कॉन्कर करोगे कि शायद इन्हीं सब बातों की वजह से आपको भी वो ट्रेलर अच्छा लगा। पहले तो दोस्तों हम ना थोड़े से अक गए हैं और पक गए हैं कुछ पचास साल के लोगों को देखते देखते, जहाँ पर उनकी हीरोइन जो होती है पच्चीस साल की होती है and they are running around the tree and they are still projecting themselves as young lovers, या वो बोलते हैं ना, वो बिल्कुल बच्चे की तरह, कॉलेजेट्स की तरह अपने आपको दिखा रहे हैं, उससे हम पक चुके हैं। तो we actually needed somebody who looks like a person who is just out of college, starting his his career, first job वाले टाइप के, ताकि हम भी उनसे रिलेट कर पाएँ। उस तरीके के हमें लोग देखने थे और हमें यहाँ देख के बहुत अच्छा लगा। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों यहाँ पर यह है कि बहुत ही मैसिव स्केल पे ये मूवी बनी है और इसको लुक एंड फील जो दी गई है वो इस तरीके की दी गई है विद इंटरनेशनल लुक। चाहे जैसे आप किसी शाहरुख खान की मूवी देख रहे हो तो ऐसा नहीं है कि किसी टीवी स्टार्स को निकाल के आपने अगर कोई मूवी बनाने की कोशिश करी तो कोई कंजूसी करी है, तो वो बहुत अच्छा लगा। म्यूजिक जो बैकग्राउंड के अंदर चल रहा है वो बहुत अमेजिंग लग रहा है। चौथी चीज़ दोस्तों यहाँ पर यह है कि जो दोनों यहाँ पर कपल दिखाए गए हैं वो काफ़ी अमेजिंग है। They are on the path of discovering love, they have got a heart break as well, they are not in love but they have infatuation so to say, but they soon discover that they are in love. तो ये जो कहानी है ये हमने बहुत बारी सुनी हुई है, but there is still a twist and turn which the trailer doesn't expose, and rightfully so, because we need some suspense to see this movie. तो ये बहुत अच्छा है। तो जो Sunny Kaushal है उनकी बॉडी लैंग्वेज बहुत अच्छी लग रही है, ही is looking handsome. उसने जो दाढ़ी वाड़ी का जो फाइन कट रखा हुआ है और सीधे बाल कराए हुए हैं वो अच्छा लग रहा है। Radhika Madan super, good to see in a romantic role, because अभी तक वो she was kicking asses. अभी आपने अगर मर्द को दर्द नहीं होता तो वो देखना, उसके अंदर तो she was a bad ass. तो हाईली रिकमेंडेड मूवी है, वासन बाला ने बनाई थी, आपको ज़रूर देखनी चाहिए। हाँ कल्ट है अगर आपने नहीं देखी है। उसके बाद Mohit raina यार, मतलब जो पीछे उनकी वॉइस चल रही है ज़बरदस्त यार, मतलब इनके काफ़ी ज़्यादा फैंस हैं। गुड टू सी कि वो मेन स्ट्रीम सिनेमा कर रहे हैं। साथ में Diana Penty, she is looking gorgeous as ever. तो बहुत बढ़िया लगा मुझे, जोड़ी अच्छी लगी। इन दोनों के ब्रदर का जो रिलेशनशिप जितना भी हमें दिखा बहुत ही ज़्यादा क्लोज लगा, अच्छा बॉन्ड लग रहा है। तो there are many reasons to see this movie. और फ्रेश जोड़ी लग रही है जिसके अंदर बहुत एनर्जी लग रही है, मॉडर्न लव दिख रहा है। सबसे क्रिटिकल बात जो है दोस्तों, ये कोई आ, ऐसा नहीं है कि पुराने ज़माने का कोई कॉलेज वाला लव दिखाया गया। यहाँ पर आज की प्रॉब्लम्स, आज का डिस्कवरी ऑफ लव, आज का taking our own paths and then maybe coming back to the same person and saying that no I was wrong, I actually loved you more than infatuation. तो ये सारी जो डिस्कवरी है बहुत अच्छी है, थोड़ी मेच्योर भी है, थोड़ी सी मैं बोलूँगा लड़कपन वाली भी है, फर्स्ट लव वाली भी है, क्यूट है, एडोरेबल है, बहुत मज़ेदार है, लार्ज स्केल की है। तो इन सब वजहों से हमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगी। और बनाने वाले ने दोस्तों कोई कंजूसी भी नहीं करी, प्रोडक्शन क्वालिटी बहुत बढ़िया है। तो ये देख के मुझे बहुत काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। अगर आप किसी पोटेंशियली गुड स्टार को लेके बड़े स्केल के ऊपर मूवी बनाते हो तो अगर ये मूवी चल जाती है तो काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा कि आप स्टार मेकर बन सकते हो। ये नहीं कि आप स्टार की पावर यूज़ करके अपनी मूवी को बड़ा बनाते हो। यहाँ पर आप स्टोरी के दम पे, अच्छे एक्टर्स के दम पे एक लार्ज स्केल मूवी बनाते हो। इससे पहले दोस्तों मैंने इस तरीके की जो मूवी देखी थी जिसके अंदर रोमांटिक मूवी भी थी और साथ में छोटे स्टार्स को बड़ा स्टार बना दिया गया था। प्रियांशु चैटर्जी की एक मूवी आई थी तुम बिन, उसके गाने भी ज़बरदस्त थे। टी सीरीज़ ने बस कदम ही रखा था नई मूवीज़ को प्रोड्यूस करने के लिए। पहले उससे पहले वो सिर्फ कसेट्स और म्यूज़िक को प्रमोट करते थे। ज़बरदस्त थी, काफ़ी लोगों को याद होगा, उनकी मेमोरी शार्प होगी, बहुत बहुत अच्छी थी। उसकी भी स्केल काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। मुझे उसकी याद आई कि शायद ही हम उसके जोन में जा रहे हैं। उसके बाद वो ट्रेंड बंद सा हो गया, मतलब किसी ने इतना बड़ा रिस्क नहीं लिया कि जो अच्छे एक्टर्स हैं बट शायद छोटे पर्दे के हैं उनके ऊपर इन्वेस्टमेंट डाली जाए। यहाँ पर डाली है और ऐसा लग रहा है कि it should pay off. So fingers crossed, अगर पे ऑफ करती है तो बहुत सारे रास्ते खुलेंगे और जिन लोगों को नेपोटिज्म से शिकायत रहती है उनकी शिकायत भी दूर हो जाएगी। तो if you new to the channel, don't forget to subscribe it and we shall meet very very soon. Bye bye.